एक बार की बात है, हिमालय की सुरम्य घाटियों के बीच बसे एक विचित्र गांव में अर्जुन नाम का एक युवा चरवाहा रहता था। गांव में पले बढ़े अर्जुन ने अपने वफादार कुत्ते पीम के साथ जंगलों में घूमते हुए अपने दिन बिताए। एक भाग्यशाली शाम जब सूरज क्षितिज के नीचे डूब रहा था, अर्जुन ने जंगल की गहराई से मदद के लिए एक धीमी सी पुकार सुनी। जिज्ञासा चरम पर थी। अर्जुन ने उस भयावह ध्वनि का पीछा किया। उसका दिल इस उम्मीद में धड़क रहा था कि वह अंधेरे में क्या खोज सकता है। शाखाओं और लताओं को एक तरफ धकेलते हुए अर्जुन सदियों पुरानी झाड़ियों से छिपे एक गुप्त प्रवेश द्वार पर ठोकर खा गया, जो एक प्राचीन भूमिगत कक्ष में जाता था। कांपते हाथों से अर्जुन ने एक मशाल जलाई और सावधानी से कक्ष की गहराई में उतर गया। टिमटिमाती लपटें भूली हुई किंवदंतियों की जटिल नक्काशी से सजी दीवारों को रोशन कर रही थीं। जैसे जैसे वह अंदर गया, कक्ष एक विशाल भूमिगत शहर में खुल गया। इसकी भव्यता और रहस्य अर्जुन की आंखों के सामने विस्मयकारी मौन में प्रकट हो रहे थे। अचानक विशाल कक्षों में एक शरारती चीख गूंजी, जिसने अर्जुन को आश्चर्यचकित कर दिया। पीछे मुड़कर देखा तो पाया कि पीम नामक बंदर अपने पंजों के बीच एक सुनहरा सिक्का पकड़े हुए था। उसकी आंखों में एक शरारती चमक थी। पीम एक चंचल मुस्कान के साथ कक्ष के चारों ओर भागता हुआ, एक खजाने की पेटी से दूसरी पर कूदता हुआ, उसकी जिज्ञासा प्राचीन अवशेषों को सजाने वाले चमचमाते रत्नों को देखकर बढ़ गई। एक क्षण की हास्यपूर्ण शरारत में पीम रुक गया। उसकी आंखें एक अलंकृत खजाने की पेटी पर टिकी थीं और एक नाटकीय सूंघ के साथ उसने नाटकीय ढंग से अपनी उंगली ढक्कन की ओर इशारा किया, मानो किसी लंबे समय से खोए रहस्य का अनावरण कर रहा हो।